Good morning student, TESTQUIZ में आपका स्वागत है। आज का लेक्चर है कक्षा बारहवीं का त्रिविमीय ज्यामिति, त्रिविमीय ज्यामिति का पांचवा भाग। इसमें हम देखेंगे कि दो रेखाओं के मध्य न्यूनतम दूरी कैसे ज्ञात करते हैं और उनका न्यूनतम दूरी का समीकरण। देखिए क्या है त्रिविमीय ज्यामिति है ये। अ, द्विविमीय ज्यामिति में कोई भी जो रेखा होता है एक ही समतल में होता है, एक ही समतल में होता है तो एक दूसरे को ऐसे वो काटेगा, एक दूसरे को ऐसे काटेगा तो इनके बीच की न्यूनतम दूरी जीरो हो जाएगा, इनके बीच की न्यूनतम दूरी जीरो हो जाएगा। और इसी से सम त्रिविमीय ज्यामिति में यदि दो रेखाओं के बीच की न्यूनतम दूरी यदि जीरो है तो उसको हम समतलीय कहेंगे, प्रतिच्छेदी रेखा कहेंगे। और यदि दोनों रेखाओं के बीच की न्यूनतम दूरी जीरो नहीं है तो वे एक ही समतल पे नहीं है। उदाहरण के तौर पे मान लीजिए एक रेखा इसमें हम खींच देते हैं ऐसे करके, और एक रेखा ऐसे करके ये छत है, छत आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, छत से कोई रेखा ऐसे इधर चला जाए और ये इधर चला जाएगा तो होगा क्या कि दोनों एक दूसरे को नहीं काटेंगे क्योंकि ये समतलीय नहीं है। जब समतलीय नहीं है तो ये ऐसे इधर निकल गया, ये ऐसे इधर निकल गया, तो इनके बीच में सपोज मतलब ये रेखा ऐसे करके इस समतल में तो नहीं है, लेकिन इमेजिन करो कोई रेखा ऐसे करके ऐसे कोई आ रहा है दूसरे समतल से, तो न्यूनतम दूरी का मतलब है कि वह जगह जहां पर मिलाने वाली लाइन दोनों पर ऐसे लंब हो, दोनों पर ऐसे लंब हो तो ये इनके बीच की न्यूनतम दूरी होगी। इनके बीच की न्यूनतम दूरी होने के लिए इस पर भी लंब होना चाहिए रेखाखंड को और इस पर भी लंब होना चाहिए रेखाखंड को, और ये संभव है त्रिविमीय में अलग-अलग समतल की दो रेखाओं के लिए। एक ही समतल में दो रेखा है तो एक दूसरे को काटेंगी, उनके बीच की न्यूनतम दूरी जीरो हो जाएगा। तो, अ, है तो ये अलग-अलग समतल में, लेकिन अब इमेजिन करते हैं कि एक ही सम, अ, माने अलग-अलग समतल में है, लेकिन इसी में मैं बना रहा हूँ, ये सम, अ, इमेजिन करने के लिए है कि इस प्रकार कोई दो रेखाएं हैं ऐसे, तो इनके बीच की न्यूनतम दूरी वो जगह होती है जहां पर दोनों पर ये लंब होता है। तो यहाँ पर क्या होगा कि हमारे पास अभी दो रेखाएं हैं। पहला रेखा है r equal to three i minus fifteen j plus nine k plus lambda into two i minus seven j plus five k. दूसरी रेखा है two mu minus one i plus one plus mu j plus nine minus three mu k. इसको इस स्टैंडर्ड फॉर्म में एक बिंदु और एक समांतर सदिश, जब कोई सरल रेखा का समीकरण लिखते हैं तो पहला होता है वो, वह रेखा जिस बिंदु से जाता है, और दूसरा जो होता है कांस्टेंट के साथ में वो होता है कि वो रेख, वो रेखा उस सदिश के समांतर है। तो इस फॉर्म में लिखेंगे तो एक म्यू के साथ में आ जाएगा और एक बिना म्यू का रहेगा तो ये माइनस आई आएगा, यहाँ से प्लस जे आएगा और यहाँ से प्लस नाइन के आएगा, और म्यू के साथ यहाँ से टू आई आएगा, यहाँ से प्लस जे आएगा और यहाँ से माइनस थ्री के आएगा। यहाँ म्यू है और यहाँ टू म्यू है तो टू आई, यहाँ माइनस थ्री म्यू है तो माइनस थ्री के म्यू के साथ में आएगा। तो ये दूसरी रेखा है, रेखा एक व रेखा दो। तो लेमडा और म्यू के अलग अलग मानों के लिए रेखा एक पर अलग अलग बिंदु होगा। ये मान लीजिए रेखा एक है और ये रेखा दो है। तो लेमडा के किसी मान के लिए ये मान लीजिए P है और ये मान लीजिए Q है। जहां पर एक रेखाखंड PQ है तो PQ इस रेखा एक पर भी लंब है, रेखा दो पर भी लंब है। तो लेमडा के किसी मान के लिए इस सदिश को हम इसका स्थिति सदिश मान सकते हैं P का, और म्यू के किसी मान के लिए ये पूरे सदिश को हम Q का स्थिति सदिश मान सकते हैं OQ। जब इन दोनों का सदिश हमको मिल जाएगा तो हम इनका दिक अनुपात PQ, PQ सदिश निकालेंगे, PQ सदिश से उसका दिक अनुपात निकल जाएगा। इस सिद्धांत से हम आगे इसको बनाएंगे। तो हमको P और Q के निर्देशांक चाहिए और उसके बाद PQ के बीच की, PQ का समीकरण भी चाहिए, इसका निर्देशांक मिल जाएगा, उसके बाद हम इसकी दूरी निकाल लेंगे। तो <clears throat> समीकरण एक से मैं क्या करता हूँ, समीकरण एक से इसको निर्देशांक के रूप में लिखता हूँ, उसको मैं मान लेता हूँ OP, P का स्थिति सदिश, P का स्थिति सदिश OP, इसको हम मान सकते हैं I के साथ में आ जाएगा, यहाँ से थ्री, यहाँ से two lambda, three plus two lambda into I plus यहाँ से आ जाएगा माइनस फिफ्टीन और यहाँ से minus seven lambda, minus fifteen minus seven lambda J, और यहाँ से नाइन और यहाँ से five lambda plus nine plus five lambda K. ये हम P का स्थिति सदिश मान लिए। अब Q का स्थिति सदिश यहाँ से मान लेते हैं म्यू के किसी मान के लिए होगा, तो ये इस फॉर्म में ही आएगा, वैसे इस फॉर्म में आएगा, यहाँ से टू म्यू और यहाँ से minus one, two mu minus one I plus mu plus one, mu plus one J plus minus three mu plus nine या nine minus three mu K. हम Q का स्थिति सदिश, स्थिति सदिश मान लिए। अब हम मानते हैं सदिश पी क्यू, सदिश पी क्यू मानेंगे तो इसमें से इसको माइनस करेंगे, two mu minus one I plus mu plus one J plus nine minus three mu K minus three plus two lambda I plus minus fifteen minus seven lambda J plus, sorry minus आएगा ये भी, फिर माइनस आएगा nine plus five lambda K. ऐसे क्वेश्चन को थोड़ा वेरीफाई करते हैं।
क्वेश्चन को थोड़ा सा देख लेते हैं, ये आ जाएगा। इसमें आ रहा है माइनस फिफ्टीन माइनस सेवन, ये फाइव है कि फिफ्टीन, इसको चेक कर लेते हैं। ठीक है, इसको तो आगे देख लेते हैं इसको कैलकुलेशन करके। सदिश पी क्यू हो जाएगा, सदिश पी क्यू हो जाएगा, ये आई से आई माइनस होगा तो two mu minus one minus three minus two lambda I, और ये माइनस को अंदर ले जाए, जे के साथ आ जाएगा mu plus one, mu plus one ये माइनस होगा तो plus fifteen plus seven lambda J, और के के साथ हो जाएगा नाइन माइनस थ्री म्यू और minus nine minus five lambda K. कुल मिलाकर पी क्यू सदिश हो गया two mu minus two lambda, two mu minus two lambda minus four I, फिर mu plus seven lambda plus sixteen J plus minus three mu minus five lambda K, ऐसे हो गया। अब ये पी क्यू सदिश है, पी क्यू क्या है, इस पर भी लंब है, इस पर भी लंब है, और समी ये जो रेखा एक है इसका समांतर सदिश बी वन ये है, two I minus seven J, two I minus seven J plus five K, और दूसरा सदिश जो है वो सदिश बी टू, इसका समांतर सदिश है ये two I plus J minus three K, two I plus J minus three K. ये क्या है, रेखा एक इसके समांतर है, रेखा दो इसके समांतर है, और ये रेखा पर लंब है, तो ये इन दोनों पर भी लंब होगा, ये इन दोनों पर भी लंब होगा, तो पी क्यू का बी वन के साथ डॉट करेंगे तो ये जीरो हो जाएगा। बी वन के साथ डॉट करने का मतलब है, देखिए पी क्यू का हमारे पास कंपोनेंट है, हमारे पास स्पेस कम है तो लिख नहीं रहे हैं, डायरेक्ट ले रहे हैं। आई में वहाँ टू है, आई में यहाँ ये है, two into two mu minus two lambda minus four, J में वहाँ माइनस सेवन है और जे में यहाँ पर mu plus seven lambda, mu plus seven lambda plus sixteen है, और उसके बाद के में यहाँ फाइव है और के में यहाँ पर Minus three mu minus five lambda है, इक्वल ज़ीरो हो जाएगा। ब्रैकेट सॉल्व करते हैं तो four mu minus four lambda minus eight minus seven mu minus forty nine lambda minus सोलह सत्ते एक सौ बारह और minus fifteen mu minus twenty five lambda equal zero. तो कुल मिलाकर म्यू हो जाएगा four mu minus seven mu minus fifteen mu, तो माइनस अट्ठारह म्यू आ जाएगा, माइनस अट्ठारह म्यू आएगा, minus seven minus fifteen minus बाईस प्लस चार माइनस अट्ठारह, minus four lambda minus forty nine lambda minus twenty five lambda आ रहा है। तो सभी माइनस में है, ये तिरपन हो जाएगा, माइनस अठहत्तर हो जाएगा, और ऋण एक सौ बारह और ऋण आठ तो ऋण एक सौ बीस हो जाएगा, इक्वल ज़ीरो। तो इसको और यहाँ पर हम स्पेस नहीं है तो यहीं फिर से लिखते हैं, माइनस टू का डिवाइड कर देते हैं। अच्छा ये लेमडा है, माइनस टू का डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा नाइन म्यू और तीन और नौ thirty nine, thirty nine lambda plus sixty equal zero. ये अपने पास समीकरण नंबर तीन के रूप में मान लेते हैं, समीकरण तीन के रूप में इसको मान लेते हैं। नाइन म्यू, अच्छा हाँ इसमें थ्री से और डिवाइड कर लेते हैं, पहले थ्री से डिवाइड करेंगे तो और छोटा हो जाएगा, तो ये हो जाएगा three mu plus thirteen lambda plus twenty equal zero. ये समीकरण तीन हो जाएगा। इसको आगे हम सॉल्व करेंगे। फिर हम लेते हैं P Q dot, P Q dot B two equal zero. P Q dot B two equal zero को हम इसलिए ले रहे हैं कि ये इस पर भी लंब है और ये इसके समांतर है बी टू के। तो पी का कंपोनेंट बी, बी टू में आई का कंपोनेंट टू है तो two into two mu minus two lambda minus four, और बी टू में जे का कोफिशिएंट है वन, यहाँ पर जे का है mu plus seven lambda plus sixteen, और उसके बाद के में है माइनस थ्री, और यहाँ के में है minus three mu minus five lambda equal zero. Bracket solve करते हैं तो four mu minus four lambda minus eight plus mu plus seven lambda plus sixteen plus nine mu ये और plus fifteen lambda equal zero. तो four mu mu five mu और नाइन म्यू तो फोर्टीन म्यू, फोर्टीन म्यू हो गया, minus four lambda plus seven lambda plus fifteen plus eighteen lambda हो गया, और नंबर हो गया सिक्सटीन माइनस एट तो एट इक्वल जीरो। टू से डिवाइड कर देते हैं, seven mu plus nine lambda plus four equal zero. ये समीकरण नंबर चार हो गया। अब यहाँ पर थ्री म्यू है, यहाँ पर सेवन म्यू है, तो म्यू को यदि कैंसिल करना है तो तीन को मुझे सात से गुणा करना पड़ेगा। और इसको चेक कर लेते हैं पहले, Second equation nine lambda plus seven mu plus four equal zero, ठीक है। उसके बाद हमको क्या करना है, विलोपन विधि अपनाना है, तो मैं तीन गुनी तीन में मैं सात का गुना कर देता हूँ, तो ये हो जाएगा इक्कीस म्यू और ये हो गया तेरह सत्ते इक्यानवे लेमडा और ये एक सौ चालीस बराबर जीरो। इसमें तीन का गुणा कर देता हूँ चार में, चार में तीन का गुणा करूँगा तो ये हो जाएगा इक्कीस म्यू और ये सत्ताईस लेमडा और ये बारह, चार तिया बारह इक्वल जीरो और माइनस कर देते हैं, माइनस करेंगे तो ये कट जाएगा म्यू वाला, इक्यानवे में से सत्ताईस गया, इक्यानवे में सत्ताईस गया तो चौंसठ आ गया, चौंसठ लेमडा प्लस ये हो जाएगा एक सौ अट्ठाईस बराबर जीरो। तो यहाँ से लेमडा बराबर एक सौ चौंसठ दूनी एक सौ अट्ठाईस होता है, तो लेमडा बराबर माइनस टू हो जाएगा और लेमडा बराबर माइनस टू हम इसमें रख देते हैं, तो थ्री म्यू माइनस टू रखेंगे तो ऋण छब्बीस धन बीस बराबर जीरो, तो three mu equal to six और म्यू इक्वल टू टू हो जाएगा। अब जैसे ही हमको लेमडा और म्यू की वैल्यू मिला, जैसे ही लेमडा और म्यू की वैल्यू मिला, हम लेमडा म्यू का मान रख करके सदिश पी क्यू को निकाल सकते हैं और सदिश पी क्यू को निकालेंगे, उसके बाद हम इसको ओ पी और ओ क्यू को भी निकाल सकते हैं। ओ पी और ओ क्यू ही निकालते हैं। देखिए ओ पी निकालते हैं सबसे पहले क्योंकि हमको समीकरण भी निकालना है। ओ पी यानी पी का स्थिति सदिश और क्यू मतलब ओ क्यू मतलब क्यू का स्थिति सदिश। तो ओ पी इक्वल टू है लेमडा की जगह माइनस टू रखना है, अपने पास स्पेस कम है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। Lambda equal to minus two रखेंगे तो थ्री माइनस फोर यानी माइनस आ जाएगा, और इसमें lambda equal to minus two रखेंगे तो फोर्टीन हो जाएगा, तो माइनस जे हो जाएगा, और इसमें माइनस टू रखेंगे तो नाइन माइनस टेन तो माइनस के हो जाएगा। फिर ओ क्यू निकालते हैं, ओ क्यू यानी क्यू का स्थिति म्यू इक्वल टू टू रखना है, म्यू इक्वल टू टू रखना है, वहाँ निकाले हैं तो four minus one three i and two रखेंगे तो three j, three plus one and nine minus six तो थ्री के हो गया। इस प्रकार क्या हुआ कि ओ पी और ओ क्यू हमको मिल गया। अब हम क्या करते हैं, यदि हमको पी क्यू का समीकरण निकालना है, पी क्यू का समीकरण निकालना है तो पी क्यू इन दोनों बिंदु से होकर के जाता है, तो इसको जनरली इसका समीकरण हम लिखेंगे तो आर इक्वल टू एक सदिश ले लेते हैं, एक सदिश मतलब ओ पी प्लस यहाँ एक कांस्टेंट लेंगे सपोज टी, इधर लेमडा म्यू ले चुके हैं, तो O Q minus O P, ये इसके समांतर हो जाएगा। पी क्यू रेखा जो है इन दोनों से जाता है, मतलब इसमें से इसको माइनस करेंगे तो इसका समांतर हो जाएगा, समांतर सदिश को यहाँ पर लेते हैं। तो इस प्रकार इसका समीकरण इससे माइनस करेंगे तो सब four i four j four k हो जाएगा, minus i plus j plus k plus t four, four common ले लो तो i plus j plus k ऐसे हो जाएगा। ये इसका न्यूनतम रेखा का समीकरण है, न्यूनतम रेखा का ये समीकरण है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, पी क्यू सदिश निकालेंगे, इसमें से इसको घटाएंगे, पी क्यू सदिश, पी क्यू सदिश यहाँ पर वैसे निकाले हैं four i four j four k, four i four j four k आएगा, इसमें से इसको माइनस करेंगे, फिर माड ऑफ पी क्यू लेंगे तो इसकी लंबाई निकल जाएगा। तो under root four square four square four square, तीन बार फोर स्क्वायर, तो तीन इंटू फोर स्क्वायर, तो फोर रूट थ्री इसका न्यूनतम दूरी का समीकरण होगा। फोर रूट थ्री न्यूनतम दूरी होगा और <clears throat> न्यूनतम दूरी का समीकरण ये होगा। इस प्रकार ये थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है, आपको परेशानी कुछ हुआ होगा। तो ये हुआ सदिश रूप में कैसे निकालते हैं कि दो रेखा दिया गया है, ये इसके समांतर है, इसके समांतर है। पहले हम इसके पूरे सॉल्व करके पी और क्यू के निर्देशांक मान लिए, फिर इसका सदिश, ये सदिश निकाले, इस सदिश को इन दोनों के लंबवत होने के कंडीशन पर लेमडा और म्यू को निकाला गया है। ठीक इसी प्रकार का काम हम कार्तीय समीकरण में करेंगे। अभी ये सदिश समीकरण था, प्रश्न क्रमांक एक था ये सदिश समीकरण। अब हम देखेंगे कार्तीय समीकरण में सिद्धांत तो यही रहेगा, उसमें भी सिद्धांत यही रहेगा कि लंबवत रेखा से गुणनफल जो होता है वो जीरो होता है, दो लंबवत रेखाओं का डॉट प्रोडक्ट। तो देखिए नेक्स्ट हम कुछ <coughs> दूसरा लेते हैं। इसमें दिया हुआ है x minus one upon two, y minus two upon three, z minus four, sorry z minus three upon four. इसको हम लेमडा के इक्वल मान लेंगे। और दूसरा रेखा है x minus two upon three, y minus four upon four, z minus five upon five equal to mu. ये रेखा दो हो गया। अब क्या करेंगे, जैसे उसमें भी हम क्या किए थे कि आर का जो आर सदिश था उसको हम पी और क्यू का स्थिति सदिश मान लिए थे, वैसे ही यहाँ पर एक जनरल पॉइंट निकाल लेते हैं। इसको हम सॉल्व करेंगे तो रेखा एक पर एक बिंदु मिलेगा जिसका एक्स निर्देशांक, इसको सॉल्व करेंगे तो टू लेमडा और ये माइनस जाएगा तो प्लस वन, ये हो जाएगा three lambda plus two y निर्देशांक, ये टू जाएगा तो, और ये हो जाएगा फोर लेमडा प्लस थ्री। रेखा दो पर एक बिंदु हो जाएगा, इसको पी मान लो, इसको क्यू मान लो। चित्र मैं नहीं बनाया हूँ, जैसे पिछले बार बनाए थे वैसे ही बनेगा। अ, ये हो जाएगा थ्री म्यू प्लस टू, और फोर म्यू प्लस फोर हो जाएगा, माइनस फोर जाएगा तो फाइव म्यू प्लस फाइव हो जाएगा। ये पी क्यू हो गया। जब पी और क्यू के निर्देशांक हमको मिल गया तो हम पी क्यू का दिक अनुपात निकाल सकते हैं। पी क्यू का दिक अनुपात निर्देशांक को घटाएंगे तो होगा two lambda plus one minus three mu minus two, three lambda plus two minus four mu minus four and four lambda plus three minus five mu minus five. तो इसके दिक अनुपात हो गए two lambda minus three mu minus one, three lambda minus four mu minus two and four lambda minus five mu minus two. ये पी क्यू का दिक अनुपात हो गया। अब पी क्यू रेखा एक व दो दोनों पर लंब होगा। पी क्यू रेखा एक जिसके दिक अनुपात अपने पास हैं, दिक अनुपात रेखा एक का दिक अनुपात है टू थ्री, जो नीचे में लिखा रहता है वो टू थ्री फोर व दो, इसका दिक अनुपात है थ्री फोर फाइव पर लंब है। जब दो दो पर लंब है, जब दो रेखाएं लंब होता है तो उनके दिक अनुपातों का गुणनफल का योगफल जीरो हो जाता है। इस सिद्धांत को हम लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिए, पहले इसका लेते हैं रेखा एक का टू थ्री फोर है, तो two into two lambda minus three mu minus one plus three into three lambda minus four mu minus two plus four into four lambda minus five mu minus two equal zero. तो ये हो गया four lambda minus six mu minus two, nine lambda minus twelve mu minus six plus sixteen lambda minus twenty mu minus eight equal zero. तो फोर लेमडा नाइन लेमडा तेरह लेमडा तेरह और सोलह उनतीस lambda minus six mu minus बारह माइनस अट्ठारह और माइनस बीस तो माइनस अड़तीस म्यू और minus two minus six minus eight तो ये माइनस सिक्सटीन इक्वल जीरो। ये हो गया लेमडा और म्यू में पहला समीकरण। लेमडा और म्यू में ये पहला समीकरण हो गया। अब लेमडा और म्यू में दूसरा समीकरण निकालते हैं जिसमें इसके दिक अनुपात को यूज करेंगे रेखा दो का। हमारे पास पी क्यू का दिक अनुपात ये है, रेखा दो का दिक अनुपात है तीन चार पाँच, तो three into two lambda minus three mu minus one plus four into three lambda minus four P four mu minus two plus five four lambda minus five mu minus two equal zero. Bracket solve करते हैं, six lambda minus nine mu minus three plus twelve lambda four into three minus sixteen mu minus eight plus twenty lambda minus twenty five mu और माइनस टेन इक्वल ज़ीरो। तो सिक्स लेमडा बारह लेमडा अट्ठारह लेमडा और बीस अड़तीस लेमडा, उसमें अड़तीस म्यू में आया था, minus nine mu minus sixteen तो माइनस पच्चीस और फिर ये पच्चीस तो पचास हो जाएगा, माइनस फिफ्टी म्यू और नंबर हो जाएगा माइनस थ्री और minus eight minus twenty one आ रहा है, minus twenty one equal zero. तो इसमें <clears throat> second equation को भी चेक कर लेते हैं। हम्म, ठीक है। अब हम क्या करते हैं इसमें, देखिए इक्वेशन तो कॉम्प्लिकेटेड है, इक्वेशन नंबर थ्री और equation number four. Equation number three और इक्वेशन नंबर फोर बहुत बड़ा बड़ा नंबर है, लेकिन यदि हम फिफ्टी का मल्टीप्लाई करेंगे तो इजी हो सकता है। फिफ्टी का मल्टीप्लाई करेंगे तो उसमें अड़तीस का करना पड़ेगा और इसमें फिफ्टी का करना पड़ेगा, तो म्यू दोनों बराबर हो जाएंगे, म्यू दोनों बराबर हो जाएंगे। इसमें नंबर बहुत बड़े बड़े हैं। थ्री में हम मल्टीप्लाई करते हैं फिफ्टी का, फिफ्टी का करेंगे यानी ट्वेंटी नाइन इन फाइव जा लेना है, ट्वेंटी नाइन फाइव जा वन फोर्टी फाइव, ट्वेंटी नाइन five जा वन फोर्टी फाइव और जीरो, तो one four five zero lambda. फिर इसमें हम करेंगे फिफ्टी का, तो ये हो जाएगा पाँच अट्ठे चालीस, हाँ एक सौ नब्बे, तो उन्नीस सौ आ जाएगा, माइनस उन्नीस सौ म्यू। फिर इसमें फिफ्टी का करेंगे तो सोलह पंचे अस्सी, आठ सौ आ जाएगा, माइनस आठ सौ इक्वल जीरो। फोर में मल्टीप्लाई करते हैं अड़तीस का, तो अड़तीस का स्क्वायर कितना होगा, बारह के स्क्वायर एक सौ चवालीस, बारह चौदह सौ चवालीस आएगा। ये वर्ग करने का एक विशेष मेथड है, उसके द्वारा निकालें अड़तीस का स्क्वायर। फिर अड़तीस गुणित पचास तो ये तो उन्नीस सौ ही रहेगा, और माइनस इक्कीस अट्ठे एक सौ अड़सठ हासिल सोलह, और इक्कीस तिया तिरसठ और सोलह सेवेंटी नाइन इक्वल जीरो। अब घटा देते हैं तो ये प्लस, ये प्लस, ये माइनस, तो चौदह सौ पचास में चौदह सौ चवालीस घटेगा तो सिक्स लेमडा, सिक्स लेमडा आएगा और ये माइनस टू आएगा इक्वल ज़ीरो। तो lambda equal to one upon three आ गया, lambda equal to one upon three. अब किसमें रखें हम लेमडा का मान, हम्म, इसमें रख देते हैं, चलो अड़तीस बटे तीन, lambda equal to one upon three, अड़तीस बटे तीन ऋण पचास म्यू माइनस इक्कीस इक्वल जीरो, तो पचास म्यू को उधर डाल देंगे, पचास म्यू इक्वल टू अड़तीस ऋण तिरसठ बटे तीन, ऋण पचास को इधर कर दिए और अड़तीस बटे तीन ऋण इक्कीस किए, तो पचास म्यू इक्वल टू अड़तीस में से तिरसठ तो माइनस में आएगा, आठ में से तीन गया पाँच, और सॉरी तीन में से आठ गए, तेरह में से आठ गया पाँच, पाँच में से तीन गए तो दो बटे तीन, तो म्यू इक्वल टू ऋण पच्चीस बटे तीन गुणित पचास, तो माइनस वन अपान सिक्स आ रहा है म्यू की वैल्यू, म्यू की value minus one upon six आ रहा है। तो एक प्रकार से कॉम्प्लिकेटेड कैलकुलेशन था। अब जैसे ही हमको म्यू और लेमडा मिल गया, हम पी और क्यू के निर्देशांक निकाल सकते हैं। पी और क्यू के निर्देशांक निकाल सकते हैं। पी का निर्देशांक निकालने के लिए लेमडा की जगह वन अपान थ्री रखेंगे तो two upon three plus one, और ये, ये तो three upon three plus one, three upon three plus two and four upon three plus one plus three है सॉरी, इक्वल टू पी के निर्देशांक हो जाएंगे पाँच बटे तीन और तीन दूने छः, अच्छा ये तीन हो गया सीधा सीधा, और तीन तीन नौ, तेरह बटे तीन। अब क्यू के निर्देशांक निकालते हैं, माइनस वन अपान सिक्स रखेंगे म्यू की जगह, तो three minus three upon six plus two minus four upon six plus four minus five upon six plus five equal to Q हो जाएगा, ये ऋण एक बटे दो हो जाएगा, तो चार ऋण एक, हाँ, तो चार ऋण एक यानी तीन बटे दो हो जाएगा ये, और ये भी ये ऋण दो बटे तीन हो जाएगा, ऋण दो बटे तीन, तो ऋण दो बटे तीन, अच्छा ऐसे नहीं चौबीस, चौबीस में चार आएगा, बीस बटे छः यानी दस बटे तीन, और उसके बाद पाँच छिक्का तीस, तीस में से पाँच गए तो पच्चीस, तो ये पच्चीस बटे छः आ रहा है। सभी बिंदु कॉम्प्लिकेटेड हैं, सभी बिंदु कॉम्प्लिकेटेड हैं। पी और क्यू हो गए। अब दो बिंदु से होकर जाने वाले रेखा का समीकरण लिखना है हमको, फिर इनके बीच की दूरी निकालना है। तो पी क्यू का समीकरण, पी क्यू का समीकरण तो x minus x one, किसी को इसको ले लेते हैं, चलिए x minus five upon three upon three by two minus five upon three equal y minus three upon ten minus three upon minus three, z minus thirteen upon three upon twenty five upon six minus thirteen upon three, ऐसे हो गया। तो आगे ये हो जाएगा, हम्म, देखिए इसको एलसीएम सॉल्व करेंगे तो थ्री एक्स माइनस फाइव आएगा, three x minus five upon three, यहाँ हो जाएगा एलसीएम सिक्स, तो नाइन माइनस टेन तो minus one upon six, minus one upon six आ जाएगा। हाँ इक्वल टू, ये तो y minus three है, तीन तिया नौ तो दस में से नौ गया तो यहाँ पर वन अपान थ्री आ रहा है। अब ये तीन जेड माइनस तेरह पूरे का बटे तीन बटे एलसीएम सिक्स आएगा तो पच्चीस इन छब्बीस यानी माइनस वन अपान सिक्स। तो अब देखिए वो इसको एडजस्ट करते हैं आगे, थ्री एक्स माइनस फाइव, ये थ्री नीचे आएगा, थ्री नीचे आएगा, सिक्स ऊपर चला जाएगा, सिक्स ऊपर नहीं जाएगा तो थ्री नीचे आएगा तो माइनस वन अपान टू लिख सकते हैं इसको, minus one upon two, y minus three upon one upon three, three z minus thirteen upon ये भी माइनस टू आ जाएगा। अब ये नीचे में माइनस सिक्स का मल्टीप्लाई कर देते हैं तो यहाँ थ्री, यहाँ माइनस टू, यहाँ पर थ्री आ जाएगा। कुल मिलाकर रेखा का समीकरण हो जाएगा three x minus five upon three, दो जगह माइनस है तो हम माइनस का भी मल्टीप्लाई कर रहे हैं और सिक्स का भी, तो ये थ्री आ जाएगा, y minus three upon minus two, three z minus thirteen upon three, ये हो गया उस न्यूनतम दूरी का समीकरण। अब इनके बीच की दूरी, इनके बीच की दूरी निकालने के लिए मुझे कुछ मिटाना पड़ेगा। बिंदु तो हमको मिल गए हैं, बिंदु हमको मिल गए हैं, हम क्वेश्चन का ऊपरी भाग मिटा देते हैं। दूरी पी क्यू निकालना है, न्यूनतम दूरी, न्यूनतम दूरी P Q equal to under root x two minus x one का वर्ग, ये है five by three minus three by two का square, three minus ten by three का square under root thirteen upon three minus twenty five upon six का स्क्वायर। तो ये हो गया दस ऋण नौ बटे छः, यानी एक बटे छः तो एक बटे छत्तीस। नौ ऋण नौ ऋण दस यानी ऋण एक बटे तीन का वर्ग मतलब एक बटे नौ, और ये हो जाएगा छः इसका लघुत्तम आएगा तो ये दो गुना छब्बीस में से पच्चीस यानी एक बटे छत्तीस, एक बटे छः ये भी आएगा छब्बीस ऋण पच्चीस। तो एलसीएम ले लेते हैं छत्तीस, तो यहाँ वन, यहाँ फोर, यहाँ वन, तो छः बटे छत्तीस यानी एक बटे छः का रूट, एक एक बटे वर्गमूल छः इसकी न्यूनतम दूरी है। तो इस पर, इस प्रकार कार्तीय समीकरण जब दिया जाएगा तो न्यूनतम दूरी इस प्रकार हम निकालेंगे। अब शुरुआत में हमने बताया था कि यदि दो रेखाएं कि न्यूनतम दूरी जीरो हो जाए, मतलब एक दूसरे को प्रतिच्छेद करेगा तो न्यूनतम दूरी जीरो होगा, जहां पर काटेंगे वहां पर उनकी दूरी जीरो, तो वो समतलीय होती हैं। तो इसी के द्वारा मानो उसको प्रतिच्छेदी रेखाएं भी कहते हैं, जो एक समतल में होते हैं उसको प्रतिच्छेदी रेखाएं कहते हैं। तो ये न्यूनतम दूरी के सिद्धांत से भी हम सिद्ध कर सकते हैं कि ये प्रतिच्छेदी रेखाएं हैं। इसके पहले भी हमने क्या किया था, आ, कौन सा लेक्चर था थोड़ा सा भूल रहा हूँ, तीसरा था कि चौथा था, हम दो रेखाओं का समीकरण को प्रतिच्छेद करता तथा प्रतिच्छेद बिंदु भी ज्ञात करो करके क्वेश्चन हमने किया है। तो उसमें क्या होता है कि यदि प्रतिच्छेद बिंदु निकालना है तो लेमडा के, के किसी मान के लिए दोनों आर को बराबर कर देते थे। लेमडा और म्यू का तीन समीकरण निकलता था, दो समीकरण से लेमडा म्यू का मान निकालते थे और तीसरे में संतुष्ट कराते थे, यदि संतुष्ट करता है तो प्रतिच्छेदी रेखा है कहते थे। और लेमडा के मान को इसमें या म्यू के मान को इसमें रख करके हम प्रतिच्छेद बिंदु निकालते थे, वैसे इसमें भी करते थे। तो ये दो क्वेश्चन हैं जिसको हम न्यूनतम दूरी के आधार पर, न्यूनतम दूरी के सिद्धांत से इसको हमको बताना है कि प्रतिच्छेद करते हैं कि नहीं। तो यदि न्यूनतम दूरी जीरो आ जाएगा तो प्रतिच्छेद करते हैं और न्यूनतम दूरी जीरो नहीं आएगा तो प्रतिच्छेद नहीं करते हैं। अब यहाँ पर बात यह है कि यदि सिर्फ हमको ये जानना है कि न्यूनतम दूरी जीरो है कि नहीं, तो इतनी सब लंबा प्रक्रिया करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने आप लोगों को एक विशेष सिद्धांत के द्वारा, जो सिद्धांत होता है उसके द्वारा मैंने सिद्ध करके दिखाया या ज्ञात किया। इसके लिए फार्मूला भी होता है, इसके लिए फार्मूला भी होता है जिससे हम न्यूनतम दूरी का कैलकुलेशन कर सकते हैं और उस फार्मूला से सिद्ध करना, कैलकुलेशन तो इतना ही लंबा जाएगा, कैलकुलेशन इतना ही लंबा रहेगा, कैलकुलेशन इतना ही लंबा रहेगा इसमें भी यदि हम निकालना चाहेंगे तो, लेकिन न्यूनतम दूरी का समीकरण फार्मूला से नहीं निकलेगा और <clears throat> लेकिन न्यूनतम दूरी का फार्मूला निकल जाएगा। जो सदिश रूप में होगा, सदिश रूप में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस जो होता है, एस डी बोलते हैं, ये होता है mod of A two minus A one dot B one cross B two upon Mod of B one cross B two. तो ये सदिश रूप में एच डी निकालना, लेकिन एच डी का समीकरण इस फार्मूला से नहीं निकलेगा। और सिर्फ सिद्ध करना है, ये तो वास्तव में एच डी हुआ, यदि एच डी जीरो होगा तो ये वाला क्वांटिटी जीरो होगा, ये तो जीरो होगा नहीं। तो यदि प्रतिच्छेदी है कि नहीं सिर्फ ये जानना है, तो इसका बस कैलकुलेशन करेंगे तो हमको पता चल जाएगा कि ये प्रतिच्छेदी है कि नहीं। और कार्तीय रूप में <clears throat> कार्तीय रूप में जो एच डी होता है, अच्छा ए वन ए टू ये है, इसका जो सदिश है, इसका ये वाला सदिश ए वन है और इसका जो सदिश अभी निकाले थे इधर वो ए टू है। जैसे ये ए वन होगा ये ए टू होगा, और बी वन बी टू मतलब समांतर सदिश, ये ये और ये बी वन बी टू होगा। कार्तीय रूप में जो एच डी होता है ये होता है X two minus X one, Y two minus Y one, Z two minus Z one, और पहले सदिश का दिक अनुपात या दिक कोज्या, दिक L one M one N one L two M two N two. अपान में बहुत बड़ी क्वांटिटी है, यदि फार्मूला यूज करेंगे तो M one N two minus M two N one का square plus N one L two minus N two L one का square plus L one M two minus L two M one का स्क्वायर। ये ऐसे बहुत पर्याप्त लंबा है ये फार्मूला, ये फार्मूला जो है पर्याप्त लंबा है। यदि फार्मूला यूज करेंगे तो फार्मूला भी यूज कर सकते हो। X one X two X three का मतलब है कि जिस बिंदु से ये जाता है, जिस बिंदु जैसे ये वन टू थ्री से जाता है, ये टू फोर फाइव से जाता है, वो बिंदु हैं X one Y one Z one और X two Y two Z two. तो उनके निर्देशांकों का अंतर लेना है पहले लाइन में, दूसरे लाइन में पहले का दिक् कोज्या, तीसरे लाइन में दू-, दूसरे रेखा का दिक् कोज्या, और नीचे में ये वाली क्वांटिटी अपने आप में पर्याप्त लंबा है। तो कैलकुलेशन है, मैंने इससे फार्मूला से भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं। अब रही बात प्रतिच्छेदी है कि नहीं, तो इस फार्मूला से पूरा पूरा एच डी निकालने के लिए इन दोनों का कैलकुलेशन जरूरी है, लेकिन सिर्फ चेक करना है तो ऊपर की क्वांटिटी को हम निकालेंगे। यदि ये नॉन जीरो आ गया तो एच डी तो नहीं रहेगा, लेकिन नॉन जीरो आ गया तो एच डी कुछ ना कुछ निकलेगा, तो वो क्या हो जाएगा, प्रतिच्छेदी नहीं है। और यदि जीरो आएगा तो वो प्रतिच्छेदी है, जीरो आएगा तो वो प्रतिच्छेदी है करके, जीरो आएगा तो प्रतिच्छेदी है करके सिद्ध हो जाएगा। तो देखते हैं अब ये तीसरा प्रश्न को। तीसरा प्रश्न में पहला R equal to I minus J plus lambda two I plus K, और दूसरा रेखा है two I minus J plus mu I plus J minus K. तो हमारे पास ए वन हो गया I minus J, A two हो गया टू आई माइनस जे और बी वन हो गया two I plus K and B two हो गया I plus J minus K. तो A two minus A one निकाल लेते हैं। A two minus A two I में से आई जाएगा तो आई आएगा, माइनस जे से माइनस जे जाएगा ज़ीरो, तो A two minus A one I बस है। अब हमको क्या करना है, अदिश त्रिक गुणनफल, ये अदिश त्रिक गुणनफल है A two minus A one dot B one cross B two, ये अदिश त्रिक गुणनफल है, इसका मॉड लेने की वैसे जरूरत नहीं था। तो सदिश रूप में वैसे छोटा है ये एच डी निकालना, और अदिश कार्तीय रूप में लंबा है पर्याप्त, लेकिन दोनों के लिए हमने सिद्धांत बता दिया। अदिश त्रिक गुणनफल को हम सारणिक से भी निकालते हैं, सदिश वाले चैप्टर में देखे थे। पहला लाइन में पहला सदिश का कंपोनेंट आएगा तो ये आई बस है तो वन जीरो जीरो हो जाएगा। दूसरे लाइन में बी वन का तो two zero one, two zero one, तीसरे में वन वन माइनस वन ऐसे, तो ये वन जीरो माइनस वन ऐसे करके आ रहा है, बाकी दोनों जीरो हो जाएगा तो ये माइनस वन आ रहा है, माने एच डी इसका है, एच डी नॉन जीरो है, एच डी अशून्य है, तो ये क्या है, प्रतिच्छेदी नहीं है, समतली नहीं है। ये एच डी नहीं है, एच डी तो वास्तव में इसके कैलकुलेशन के बाद निकलेगा, लेकिन पता चल गया कि ये प्रतिच्छेदी नहीं है। नेक्स्ट इसमें कार्तीय रूप में करते हैं, ये फार्मूला है अपने पास कार्तीय रूप का। प्रश्न क्रमांक चार को, प्रश्न क्रमांक चार में दिया हुआ है x minus one upon two y plus one upon three equal z, तो z minus zero upon one लिख सकते हैं। दूसरा है x plus one upon five y minus two equal to one, और ऐसे कॉमा करके दे दिया है z equal to to. वैसे z equal to to लिखने पर तो आ, समतल आ जाता है, तो भी इसका मतलब ऐसा होगा कि z equal to to यानी z minus two equal zero, या इसके अपान में जीरो डाल दो ऐसे, और इसके इक्वल कर सकते हैं। तो आगे क्या है, आ, इसमें हम इसका जो पहले का जो बिंदु है, पहले का बिंदु ये माइनस है तो वन आएगा, ये minus one zero, one minus one zero, चिन्ह को माइनस करके लेंगे, ये माइनस वन टू टू ऐसे। और B one B two B three, देखिए जब दी एच डी निकालना होगा तो इसको दिक अनुपात में परिवर्तित करना जरूरी है, दिक अनुपात में परिवर्तित करना जरूरी है, सॉरी दिक को जेम परिवर्तित करना जरूरी है। हम दिक अनुपात को डायरेक्ट ले सकते हैं यदि हमको सिर्फ चेक करना है तो। हम एच डी नहीं निकाल रहे हैं बल्कि चेक कर रहे हैं कि प्रतिच्छेदी है कि नहीं, समतली है या असमतली।
तो इसके लिए हम सारणी का कैलकुलेशन कर लेते हैं, यहीं पर निकाल लेते हैं। X two minus x one करेंगे तो minus one minus one minus two, two minus minus one तो थ्री, टू माइनस जीरो तो टू। तो पहले लाइन में two minus two three two आएगा, दूसरे लाइन में इसका दिक् अनुपात टू थ्री वन, दिक् को जम परिवर्तित करने की जरूरत नहीं है, और ये हो जाएगा फाइव वन जीरो। कैलकुलेशन करेंगे तो टू माइनस टू में आ जाएगा जीरो माइनस वन, और थ्री में आ जाएगा फाइव माइनस जीरो, और इसके साथ आ जाएगा टू माइनस फिफ्टीन। तो ये टू हो गया, ये फिफ्टीन हो गया, और two minus fifteen means minus thirteen, तो माइनस ट्वेंटी सिक्स हो गया। तो ये हो जाएगा सत्रह, माइनस नाइन आ रहा है, मतलब ये नॉन जीरो आ रहा है, तो ये भी प्रतिच्छेदी नहीं, एस डी निकल रहा है, यानी प्रतिच्छेदी नहीं है, ये भी प्रतिच्छेदी नहीं है। यदि जीरो आ जाता तो प्रतिच्छेदी होता। तो इस प्रकार दो रेखाओं के बीच की न्यूनतम दूरी और उनके प्रतिच्छेदी होने का एक अलग सिद्धांत हमने देखा। अगले लेक्चर में हम समतल के बारे में देखेंगे। धन्यवाद।